Hey everyone, welcome back once again to my channel. और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि एक कार्टून कैरेक्टर जो TShirts वगैरह पे जो हम लोग डिज़ाइन करके प्रिंट आउट करते हैं वो कैसे करेंगे। कई बार जो किड्स का टी शर्ट बनता है उसमें हम लोग ग्राफिक ऐड करते हैं जिसमें वेक्टर Illustration होता है। अब इसमें डिज़ाइन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएगी जिसको करने के लिए मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा। सबसे पहले उस ग्राफिक को तैयार करेंगे, फिर फोटोशॉप में जाके मॉकअप्स भी यूज़ करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, वीडियो के साथ बने रहिएगा। जब भी किसी Illustration को बनाए तो फर्स्ट थिंग इज आप एडिट पे जाओ, यहाँ पे प्रेफरेंस में जाके जनरल में जाके मेक श्योर करें कि स्केलिंग कॉर्नर और स्केलिंग स्ट्रोक इफेक्ट्स ये दोनों ही ऑफ होने चाहिए, ताकि जब भी हम स्केल करें, ये मैंने कई बार आपको पहले भी बताया बट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसीलिए मैं ज़रूर रिपीट करता हूँ कि अगर आप पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हो तो भी आपको ये पता चले, ताकि जब भी हम स्केल करें ना तो उस चीज़ को वो मेंटेन रखे, ठीक है। वेट ऑफ स्ट्रोक एक ही जैसा रहे। तो मैं अभी जो है वेट ऑफ स्ट्रोक को फाइव रख ले रहा हूँ और यहाँ पे फिल कलर की मुझे बिल्कुल ज़रूरत नहीं होनी है तो मैं इसे नन कर दे रहा हूँ। और सिर्फ बटन को दबा के अगर आप कीबोर्ड में अगर ड्रैग करते हो तो कुछ इस तरह का शेप आप बना सकते हो। अब जब हम इसे जूम इन करेंगे तो इसका जो पोजीशन है वो आप देख सकते हो कि इनसाइड में है, आउटलाइन यहाँ पे दिख रहा है। स्ट्रोक में क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टी में जाके चेंजेस करेंगे तो मैं उसे सेंटर पे रख रहा हूँ। जो ब्लू लाइन है fifty percent inside fifty percent outside है, तो हमें कुछ इस तरीके से ही सेट करना पड़ेगा। This is one thing. The next thing is मैं जो एक कैरेक्टर बना रहा हूँ जिसमें आई मैं यहाँ पे बना रहा हूँ और एक स्माइल फेस होना है, तो काफ़ी सही लगेगा। मैं इसे ड्रैग कर लेता हूँ, शिफ्ट होल्ड करके हम लोग इसे स्केल कर लेंगे, दोनों का सिलेक्शन करेंगे और यहाँ पे ऊपर में आप देख सकते हो कि अलाइनमेंट आ रहा है हॉरिजॉन्टली वर्टिकली, आप एग्जैक्टली सेंटर पे जो है वो जाके अलाइन कर लोगे। Got it. अब इसका जो कलर है हम लोग या तो ग्रीन रख सकते हैं या तो ब्लू रख सकते हैं आईबॉल का। एक फिर से कॉपी कर लेंगे सेम उसी तरीके से, और इसका जो कलर है वो मैं ब्लैक रखूंगा। थोड़ा सा और छोटा हमें करना होगा, मतलब मान लो मैंने ये सेट कर दिया और इसके बाद मैं ब्लैक कलर को स्विच कर ले रहा हूँ। तो फिल कलर में मैंने ब्लैक कलर को रख दिया। सिलेक्शन करने के बाद हम कलर को स्विच कर सकते हैं, आउटलाइन और फिल कलर, कुछ इस तरीके से। आई है, थोड़ा हाईलाइट करना होगा, जिसके लिए व्हाइट हमें स्पॉट बनाना पड़ेगा। एक फिर से एलिप्स टूल को यूज कर लेंगे और व्हाइट कलर फिल में लेके हम इसे यहाँ पे कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे। अब इसके पॉइंटर के साइज को आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लो, मेक श्योर शिफ्ट को होल्ड करके स्केल करें ताकि मेंटेन हो जाए यूनिफॉर्मिटी। आई को हमने कुछ इस तरीके से बना दिया और ये वाला जो कलर है थोड़ा सा मैं इसे बड़ा करके इसका कलर का जो सिलेक्शन है वो मैं यहाँ से चेंज कर ले रहा हूँ। तो ये कुछ डिफ़ॉल्ट कलर्स हमें बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाते हैं। लाइब्रेरी में जाके कई सारे और भी ऑप्शंस हैं, चूज़ कर लेंगे। जैसे नेचुरल में जाके हम बीच वगैरह को चूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग कलर के ऑप्शंस हमें यहाँ पे मिल जाएंगे। सिर्फ हमें क्लिक करना होता है सिलेक्शन करने के लिए, या फिर आपको कोई वाइब्रेंट कलर चाहिए तो और भी कई सारे ऑप्शंस हैं इस लाइब्रेरी के अंदर में। और अगर आप मैनुअली सेलेक्ट करना चाहते हो तो डबल क्लिक करके यहाँ से कलर को चूज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग शेड्स को। ये न्यू, ये है आपका एग्जिस्टिंग और ये है न्यू। एग्जिस्टिंग मतलब जो कलर पहले से एप्लीकेबल है, न्यू कलर मतलब जो नया कलर आप उसमें ऐड करने वाले हो, ठीक है। तो सिंपल सा प्रोसेस और डिजाइन आपका काफी इंटरेस्टिंग जाके बन जाएगा। इसमें व्हाइट कलर मैं फिल कर ले रहा हूँ।
साइज़ को थोड़ा छोटा कर लेंगे, ऑल्ट एंड शिफ्ट को होल्ड करके ड्रैग कर लेंगे इसके बाद। और यहाँ से एक स्माइली फेस मैं बनाने वाला हूँ, जिसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ लाइन टूल या फिर पेन टूल। तो लाइन टूल काफ़ी आसान होगा आपके लिए यूज़ करना, सिलेक्शन कर लेंगे, फिल कलर में जाके नन कर देंगे, स्ट्रोक कलर को रखेंगे और यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैं माउस के बटन को होल्ड करके ड्रैग कर रहा हूँ। तो मुझे एक स्माइल फेस बनानी है, तो मुझे कर्व देना होगा, जिसके लिए कर्वेचर टूल को हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। मेक श्योर करें कि लाइन पे ही जाके क्लिक करें, इधर उधर क्लिक मत करना, नहीं तो एरर आएगा। ठीक है, आपको एग्जैक्टली लाइन पे क्लिक करनी है और आप इसे ड्रैग करके नीचे की तरफ लेके कुछ इस तरीके से आ जाओगे। इसके बाद भी इसमें कुछ एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाएगी जो हमें सेट करना पड़ेगा। साइज़ के अकॉर्डिंग थोड़ा मुझे वेट को इंक्रीज करना है, तो मैं इन दोनों का सिलेक्शन कर रहा हूँ, फिर मैं शिफ्ट होल्ड करके इसका सिलेक्शन कर रहा हूँ और मैं इसको थोड़ा रेज कर ले रहा हूँ। जैसे मान लो मैंने एट रख लिया। इसके बाद सिलेक्शन करेंगे और विड्थ टूल हमारे पास होता है जिससे हम इसके विड्थ को चेंज कर सकते हैं। क्लिक करेंगे और फिर हम ड्रैग करेंगे माउस के बटन को होल्ड करके। थोड़ा जूम इन करने के बाद आप इसको कुछ खींच के इस तरीके से स्ट्रेच कर सकते हो लाइक दिस। और ये जो कॉर्नर होता है ना, जब आप यहाँ पे जाओगे तो हार्ड एज मिलता है। सिलेक्शन करेंगे और स्ट्रोक में जाएंगे, लाइन के लिए कैप को राउंडेड बना लेंगे यहाँ से। और यहाँ पे एक थोड़ा सा मैं एक लाइन को और ऐड करके एक इफेक्ट बना रहा हूँ, तो यहाँ पे लेके आएंगे और वेट ऑफ स्ट्रोक को हम यहाँ पे फिर से एट कर देते हैं। और एट करने के बाद अब जा करके मुझे कुछ चेंजेस करना है, जिसके लिए मैं विड्थ टूल वन सेकेंड लेने वाला हूँ। शिफ्ट डब्ल्यू इसका शॉर्टकट होता है, विड्थ टूल ये वाला टूल है, शिफ्ट डब्ल्यू। तो सबसे पहले तो क्लिक करेंगे, सेंटर पे मेंटेन करेंगे पहले से जितना विड्थ है उतना, और फिर इस पॉइंटर पे जाएंगे, ये खुद से पिक कर लेगा और मैं इसको इस तरीके से कर लूंगा। ये तो कर सकते हैं, या फिर एक काम करेंगे कि हम इसे कर्वेचर टूल से पहले कर्व कर लेंगे। तो आप पहले कर लो या बाद में कर लो, ये आप पे डिपेंड करता है। तो मैं पहले कर्व ही कर लेता हूँ और पीछे जाना है तो कंट्रोल जेड से जा सकते हो। यहाँ पे मैंने सेट कर लिया। एक बार फिर से जाएंगे विड्थ टूल के साथ, ये हमने रेडी कर दिया है। अब हम एज पे जाके इसको यहाँ से कम कर देंगे। तो कार्टून्स जो होते हैं ना, जो illustrations होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं। तो बच्चों के TShirts में आप देखोगे अगर ऐसे कुछ डिज़ाइंस, तो आपको बच्चे बहुत ज़्यादा मतलब इस चीज़ को फोर्स करते हैं कि हमें इस तरह का चीज़ चाहिए। तो कई सारे कार्टून फेमस कैरेक्टर्स हैं जो यहाँ पे हम लोग TShirts में बना सकते हैं। अगर आपको इस तरह के वीडियोस और चाहिए गाइस तो मुझे बता दीजिएगा, मैं कुछ और कैरेक्टर्स आपके साथ फेमस कैरेक्टर्स जो है वो बना दूंगा। जैसे कई सारे कार्टून कैरेक्टर्स हैं, चाहे वो मिकी माउस हो, चाहे अ, कोई डिफिकल्ट कैरेक्टर्स हो, ठीक है, या फिर कोई एक्शन वाला कैरेक्टर हो, चाहे आयरन मैन ही अगर बनाना हो तो उसका जो illustration है वो कैसे बनेगा। तो बहुत सारे ऐसे कार्टून कैरेक्टर्स हो सकते हैं, सुपर हीरो के कैरेक्टर्स हो सकते हैं, तो हम ये, ये ज़रूर बनाना यहाँ पे सीखेंगे। ये करने के बाद अब मैं यहाँ पे डायरेक्ट जा रहा हूँ और यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है, मैं इस वाले को चूज कर ले रहा हूँ लाइक दिस। एक काफ़ी अच्छा सा डेप्थ मिल गया हमें यहाँ पे। और सिलेक्शन करके शिफ्ट होल्ड करके इसको स्केल कर लेंगे और यहाँ पे जाके इसके पोजीशन को चेंज करेंगे।
ओके एंड या तो ये ग्राफिक्स का काम हमारा तैयार हो चुका है। सिलेक्शन करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, ग्रुप कर लेंगे। तो ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट, जिसमें आपने पहले तो एक Illustrations को रेडी करना। अब चलते हैं मॉकअप के वेबसाइट पे और मॉकअप को डाउनलोड करते हैं। कई सारे वेबसाइट से जहां से मॉकअप को हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। मॉकअप ट्री काफ़ी फेमस वेबसाइट है। मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो ही बना दिया इस पर, जिसमें मैंने कहाँ से फ्री मॉकअप डाउनलोड करेंगे, क्या प्रोसेस है, वो डिटेल में मैंने बता दिया है। यहाँ पे जाएंगे, TShirts में जाके क्लिक कर लेंगे और टी शर्ट में कैसे TShirts आपको प्रेजेंट करना है, अब जाके यहाँ पे चूज कर लो। ओके, अब जैसे सिर्फ मुझे टी शर्ट को दिखाना है तो यहाँ पे कई सारे TShirts मुझे मिल जा रहे हैं। ओके, जैसे ये एक हो सकता है या फिर कोई और बढ़िया, अगर ये चाहे तो उसमें डाल सकते हैं, या फिर ये सारे ही फ्री हैं तो आप इसे किसी को भी डाउनलोड कर लो और उसे आप यूज़ कर लो। जैसे मान लो यहाँ पे आप देख रहे हो तो ये पहले से एक आपको एक व्यू दे रहा है, जिस सिर्फ क्लिक करना है आपको इस पर और यहाँ पे नीचे करके चले जाएंगे, काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, फ्री डाउनलोड में जाके क्लिक करना होता है और ये कुछ सेकंड का वेट आपको करना होता है, इस प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। मैं आपको पूरा डिटेल में बता दे रहा हूँ ताकि आप इस एक वीडियो में ही आपको पता चल जाए कि स्टार्टिंग से फाइनल आउटकम तक कैसे करना है। ओके, जैसे ही यहाँ पे हमारे पास आएगा, एक लिंक हमें मिल जाएगा जिसके थ्रू से हम उस टी शर्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ सेकंड का वेट करना होगा। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, और इस तरह के वीडियोस को पाने के लिए डाउनलोड का बटन मिल जाता है जिसमें जाके क्लिक करेंगे और इसके बाद डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हो डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया है और ये कुछ सेकंड्स का वेट लगता है। तो TShirtDesign में आप इस तरह के कंटेंट को बना सकते हो और अगर आपको डिटेल में और कार्टून कैरेक्टर्स वगैरह सीखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट पे बना के रखा हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। अगर आप मेरे प्रीमियम कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं उसका भी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सारे ही कॉन्टैक्ट नंबर से लेके वेबसाइट तक पहुंचने का सारा डिटेल्स और ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, वो सब चीज़ें मैंने मेंशन कर दी है। डाउनलोड करने के बाद ये जिप फाइल आपको मिलता है, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑल में जाके क्लिक करना होता है। आपको ये कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। एक्सट्रैक्ट में जाके क्लिक करेंगे, कुछ सेकंड का वेट करेंगे और डबल क्लिक करेंगे। ये फोटोशॉप का फाइल आपको हमेशा मिलता है, फोटोशॉप। मेक श्योर कि आप जब भी कभी भी कुछ इस तरह का डाउनलोड करें तो लाइसेंस टर्म्स एंड कंडीशन को जरूर चेक कर लें। डबल क्लिक करके ओपन कर लेंगे। फोटोशॉप में हम जा करके मॉकअप का काम करेंगे। मॉकअप क्यों यूज करते हैं? अपने डिजाइन्स को बेहतर अच्छे से प्रेजेंट करने के लिए। अभी जो हमने डिजाइन बनाया वो तो हमने सिर्फ बना दिया इलस्ट्रेटर पे, ठीक है, लेकिन अगर इस डिजाइन का प्रेजेंटेशन अगर हम नहीं देंगे तो डिजाइन हमारा कभी अपीलिंग नहीं होगा। तो कस्टमर को समझ में आना चाहिए कि डिजाइन फाइनल आउटकम कैसा है, इसके लिए बड़ा जरूरी है। आप अगर लेटेस्ट सॉफ्टवेयर को यूज कर रहे हो तो इसमें आप डायरेक्ट कॉपी कर सकते हो। इनकेस अगर आप ओल्डर यूज कर रहे हो तो आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी मैं लेटेस्ट यूज कर रहा हूँ तो मैं एडिट में जाके सिलेक्शन करके कॉपी में जाके क्लिक कर लूंगा और यहाँ पे मिनिमाइज कर लेंगे। यहाँ पे बैक साइड पे रखना है कि फ्रंट साइड पे रखना है। अगर मुझे यहाँ पे रखना है तो भी यहाँ पे ग्राफिक्स के फोल्डर्स मिल जाएंगे। जैसे लेयर को सेपरेट कर लेंगे।
और इसको ड्रैग करके नीचे की तरफ लेके आएंगे। आपको फाइंड करना है इंपॉर्टेंट लेयर, जैसे ये वाला हमारा फोल्डर काम का है। ओके, मैं इसे ओपन कर लूंगा और अगर मैं इसे हाइड अनहाइड करके चेक करूँ तो यही वाला है जिसमें हमारे ग्राफिक्स हैं। डबल क्लिक फिर से एक बार करेंगे, ये ग्राफिक्स हमें मिल जाएगा। इस तरह के ग्राफिक्स भी आप बहुत ही आसानी से इलस्ट्रेटर पे बना सकते हो। अगर आपको सीखना है ये प्रोसेस को तो बिल्कुल स्केचिंग से लेकर के कंसेप्ट, विजुअलाइजेशन, स्केचिंग और फाइनल आउटकम, ये पूरा मैं बताने वाला हूँ। मुझे नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। एग्जिस्टिंग जो है उसको हाइड कर लेंगे, एडिट में जाएंगे और पेस्ट में जाके क्लिक कर लेंगे। ये पूछेगा कि कैसा आपको चाहिए, तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट को चूज करेंगे ताकि इनकेस अगर आपको कोई चेंजेस चाहिए आप डायरेक्ट उसको लेके जा सकते हो। ठीक है, इसके बाद इसको टिक मार्क में क्लिक करेंगे और इसको स्केल कर लेंगे। स्केल करके हम इसके पोजीशन को सेट करके पहले तो चेक करेंगे कि ये अच्छे से वर्क कर रहा है कि नहीं। टिक मार्क में क्लिक करेंगे और जो भी हम मॉकअप में यूज कर रहे हैं ना, जो ग्राफिक, मेक श्योर कि आप उसको सेव जरूर करें ताकि मेन फाइल में वो अपडेट हो जाए। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे। अब हम इसके पोजीशन को या बाकी सारी चीजों को, साइज, पोजीशन, रोटेशन, ये सब चीजें हम काफी आसानी से चेंज कर सकते हैं। अभी मैंने जल्दी से आपको एक डाउनलोड करके टी शर्ट का मॉकअप दिखा दिया कि कैसे हम इसे डाउनलोड करेंगे, कैसे हम इसे यूज करेंगे। इसी तरीके से आप किड्स का, किसी बच्चे का टी शर्ट जो है या कोई नॉर्मल टी शर्ट आप फाइंड कर सकते हो। ये बैक है, आप इसको फ्रंट पे रखोगे, है ना। Process will remain the same guys, it's very easy to do. Mockup को आपको इस्तेमाल करना है, ठीक है। या आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye, take care and thank you.